तो चलिए ओपनिंग ट्रेड्स में हमारे दोनों ही एक्सपर्ट से समझते हैं कि कहाँ पर है उनकी नज़र। और अक्षय, शुरुआती सत्र में मैं देख भी रही थी कि एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस यहाँ पर खुलने के बाद भी काफ़ी मौके मिले और अभी फ़िलहाल डेढ़ परसेंट की गिरावट है। तो पहले तो आप इसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस लीजिए और साथ ही ओपनिंग के बाद कौन से stocks आपके रेडार पे आ रहे हैं?
शुक्रिया सृष्टि जी। तो यहाँ पे indusind bank में पॉसिबली एक सेल ट्रिगर हो रहा है, क्योंकि एक जो डबल बॉटम का सपोर्ट बेस है जिसे मैं देख रहा हूँ फिलहाल ब्रेक का ब्रेक डाउन की तैयारी कर रहा है। तो स्ट्रिक्टली फॉर इंट्राडे आप ये ब्रेकडाउन का ट्रेड में शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं। अगर यहाँ से ब्रेक होता है स्टॉक तो कम से कम तेरह सौ दस या तेरह सौ तक डे ट्रेडिंग में ही डाउन साइड आपको दिखा सकता है। स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आपको वन थ्री फोर सेवन पे लगाना है और सिर्फ डे ट्रेडिंग तक ये ट्रेड वैलिड रहेगा।
तो सिर्फ डे ट्रेडिंग के लिए यानी इंट्राडे के लिए indusind bank यहाँ पे एक सेल ट्रेड ट्रिगर हो रहा है, इस पर आप ध्यान रखिए। और हम देख भी रहे हैं कि निफ्टी बैंक खुलने के बाद भी अपने आप को होल्ड करने में सक्षम नहीं है और वहाँ पे गिरावट आ रही है और जहाँ हमें Axis Bank से थोड़ा सपोर्ट मिल रहा था वो भी अब थोड़ा सा फिजल आउट ज़रूर हो रहा है। आ, अब सुमित आपसे समझना चाहेंगे, बताइए आपके कौन से stocks हैं जो कि आपके रेडार पे हैं?
देखिए यहाँ पे tcs पे आप नजर रख सकते हैं, एक नेगेटिव ओपनिंग मिली थी लेकिन अब ये पॉजिटिव टेरिटरी में है और देखेंगे तो कल का और परसों का जो लेवल था वो क्रॉस कर रहा है, तो हमें लग रहा है कि यहाँ पे बाइंग एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है। 4098 का एक स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे, टारगेट रहेगा 4210 का।
tcs यहाँ पर आपको नज़र रखनी है। देखिए हाल फिलहाल जब tcs के नतीजे आए थे उसके बाद थोड़ी सी बिकवाली इसमें ज़रूर देखने को मिली, पर निचले स्तरों पर इस काउंटर ने सपोर्ट भी लिया है। कल के बाजार में भी ये अपने आप को होल्ड करता हुआ नजर आया और आज देखिए कुछ एक सिलेक्ट आईटीज जहां पे ऊपर जा रहे हैं। विप्रो में अब चार परसेंट की तेज़ी है। ऐसे में दूसरे दिग्गज tcs पर फोकस रखिए। यहाँ पर सुमित की कॉल आती हुई। अब नरेश का भी स्वागत करना चाहेंगे और उनसे समझते हैं कौन से stocks उनके रेडार पे हैं। गुड मॉर्निंग नरेश, बताइए ओपनिंग के बाद कहाँ पर है आपकी नज़र?
तो सबसे पहले एक डिफेंसिव बेट रहेगा डॉक्टर रेड्डीज पर, जहां पे कंसोलिडेशन है और एक ब्रेकआउट हो सकता है सिक्सटी सेवन थर्टी के ऊपर, तो यहाँ पे एक छोटे स्टॉप लॉस के साथ है, स्टॉप लॉस होगा सिक्सटी सिक्स फिफ्टी और टारगेट होगा seven thousand, seven thousand one hundred. दूसरा रहेगा sell on Siemens any rise to कि अगर seventy six fifty, seventy seven hundred bounce back आया दिन में तो शॉर्ट होगा सेवेंटी नाइन हंड्रेड के स्टॉप लॉस और एक्सपेक्टेशन होगी सेवेंटी फोर हंड्रेड की।
डॉक्टर रेड्डीज यहाँ पर आपको बाय करना है अगर डिफेंसिव में एक मूव आता है। और डॉक्टर रेड्डीज कल भी हमारे कुछ Experts इसको हाईलाइट कर रहे थे यहाँ पर सात हज़ार के टारगेट्स के लिए और सिक्सटी सिक्स हंड्रेड फिफ्टी के स्टॉप लॉस के साथ आप फिलहाल ट्रेड ले सकते हैं। और दूसरा जो कॉल है नरेश का वो है सीमेंस इंडिया पे, तो इस पर भी आप फोकस रखिए।
पर अभी अगर हम बाजार को देखें तो वहाँ पे गिरावट हावी तो ज़रूर है, पर मात्र चार काउंटर्स हैं निफ्टी फिफ्टी में जहाँ पर आपको तेज़ी दिख रही होगी। तो ये क्लियरली आपको बता सकती है कि आज किस तरीके का मूड और माहौल है। साथ ही ब्रेथ ऑफ द मार्केट क्या आपको बता रही है, जो गिरने वाले शेयर्स हैं उनकी संख्या भारी मात्रा में है। साथ ही इंडिया विक्स में भी लगभग चार परसेंट का उछाल है, तो इसको आप नज़र रखिए। पर एक और फैक्टर जो कि हमारे Experts भी हाईलाइट कर रहे थे कि शायद अगर निचले स्तरों से थोड़ी रिकवरी आए तो कौन से stocks में थोड़ी सी स्ट्रेंथ लौटती हुई दिखेगी, ये देखना भी काफ़ी अहम होगा। पर फिलहाल के लिए गिनती के ही काउंटर्स हैं जिनमें आप अभी फ़िलहाल तेज़ी देख रहे हैं। पर आज भारी गिरावट सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज पर भी है। कुछ समय पहले जब हमारे सहयोगी सौमित जुड़े थे तो आपको बता भी रहे थे कि क्यों IGL, mgl जैसे stocks में जो है आज प्रेशर आते हुए दिख सकता है। जो एपीएम गैस की एलोकेशन है उसको सरकार ने कम किया है और एक डबल वैमी के तौर पे आएगी, क्योंकि अगर ये दाम बढ़ाएंगे तो मांग पर असर आते हुए ज़रूर दिखेगा। और आप देखिए mgl, IGL आठ आठ परसेंट कमज़ोर हैं। पर इसी के सामने सुमित एक बार gujrat gas पर भी नज़रिया दीजिए। हालांकि यहाँ पे इनका जो स्टेशंस हैं वो थोड़े कम ज़रूर हैं, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में भी ये काउंटर जो है काफ़ी अपना योगदान रखता है। पर आप कैसे देख रहे हैं gujrat gas को चार्ट्स पे, कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट हैं यहाँ पे?
देखिए, काफ़ी ज़्यादा वीकनेस है। कल के सेशन में अगर आप देखेंगे तो 200 मूविंग डे के नीचे ही क्लोजिंग दिया था और ये एक प्रीवियस सपोर्ट लेवल भी था, तो 580 के नीचे क्लोजिंग था। आज गैप डाउन भी मिला हुआ है, तो अभी भी फ्रेश बाइंग अपॉर्चुनिटी कहीं पे नहीं दिख रही है। जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है दैट इज अराउंड 535। अगर स्टॉक यहाँ से कुछ बाउंस बैक दे रहा है तो एक बार अपसाइड का एक मोमेंटम यहाँ पे बन सकता है, अदरवाइज यहाँ पे फ्रेश बाइंग को आप अवॉइड कीजिए।
फ्रेश बाय नहीं करना है। देखिए कुछ एक।